bhagat singh और chandrasekhar azad की भूली हुई हमवतन दुर्गा देवी वोहरा ने भारत को औपनिवेशिक शासन से आज़ादी दिलाने में मदद करने के लिए साजिश और खतरे का जीवन जिया। भारत को कड़ी मेहनत से मिली आज़ादी के इकहत्तर साल बाद कई स्वतंत्रता सेनानियों का साहस और योगदान सार्वजनिक स्मृति से फीका पड़ गया है। लेखकों और इतिहासकारों द्वारा बड़े पैमाने पर नजरअंदाज किए गए इन पुरुषों और महिलाओं ने अंग्रेजों से भारत की आज़ादी की नींव रखी। ऐसी ही एक अज्ञात नायिका एक ऐसी महिला है जिसके बारे में बहुत कम भारतीय जानते हैं। एक ऐसी महिला जिसने अपने देश को औपनिवेशिक शासन से लड़ने में मदद करने के लिए साजिश और खतरे का जीवन जिया। महिला थी दुर्गा देवी वोहरा उर्फ durga bhabhi. यह गुमनाम क्रांतिकारी, उपनिवेशवाद विरोधी, राष्ट्रवादी आकाश पर एक उल्का की तरह प्रकट हुआ और उसने bhagat singh, राजगुरु और chandrasekhar azad जैसे लोगों पर जबरदस्त प्रभाव डाला। इलाहाबाद में बसे एक गुजराती जोड़े की एकमात्र संतान दुर्गा देवी का पालन पोषण उनकी मां के निधन के बाद उनकी चाची ने किया था और उनके पिता ने संन्यास लेने की प्रतिज्ञा ली थी। ग्यारह साल की छोटी उम्र में उनकी शादी bhagwati charan vohra से हुई, जो एक अमीर गुजराती के बेटे थे जो लाहौर में रहते थे और रेलवे के लिए काम करते थे। बचपन में ब्रिटेन के औपनिवेशिक शासन द्वारा भारत पर किए जा रहे क्रूर अत्याचारों से गहराई से प्रभावित होकर bhagwati charan उन्नीस सौ बीस के दशक में भारत में व्यापक रूप से चलने वाले सत्याग्रह आंदोलनों में शामिल हो गए। लाहौर के नेशनल कॉलेज में एक छात्र के रूप में वह एक अध्ययन मंडल शुरू करने में bhagat singh, सुखदेव और यशपाल के साथ शामिल हुए, जो दुनिया भर में हो रहे क्रांतिकारी आंदोलनों की जांच करेगा। इसके तुरंत बाद दोस्तों के समूह ने युवाओं को स्वतंत्रता संग्राम में शामिल होने के लिए प्रोत्साहित करने और सांप्रदायिकता और अस्पृश्यता की सामाजिक बुराइयों को समाप्त करने के उद्देश्य से Naujawan Bharat Sabha की स्थापना की। इस प्रकार ये सभी युवा क्रांतिकारी लाहौर में bhagwati charan के पारिवारिक घर में अक्सर आने जाने लगे। इस तरह लाहौर के एक गर्ल्स कॉलेज में शिक्षिका के रूप में कार्यरत दुर्गा देवी पहली बार इन महान क्रांतिकारियों के संपर्क में आईं। राष्ट्रीय स्वतंत्रता के कारण प्रेरित होकर वह Hindustan Socialist Republican Association H S R A में शामिल हो गईं, एक संगठन जिसका उद्देश्य भारत को ब्रिटिश शासन की बेड़ियों से मुक्त कराना था।
1920 के दशक के अंत तक एचएसआरए के सदस्यों ने अपनी क्रांतिकारी गतिविधि तेज कर दी थी। मिठाइयां बांटकर गिरफ्तारी का स्वागत किया गया और अदालत के सम्मन के साथ एक पुलिसकर्मी को देखकर हर्षोल्लास के साथ स्वागत किया गया और दुर्गा देवी एक कुशल योजनाकार एचएसआरए की साजिशों का एक अभिन्न अंग थीं।
1928 में अपने बेटे को जन्म देने के तीन साल बाद जब औपनिवेशिक अधिकारियों ने एचएसआरए सदस्यों के खिलाफ क्रूर दमनकारी अभियान चलाया तो दुर्गा देवी को भूमिगत होने के लिए मजबूर होना पड़ा। चूँकि भगवती चरण ने हाल ही में बम बनाने के लिए लाहौर में एक कमरा किराए पर लिया था, इसलिए दंपति वे अच्छी तरह से जानते थे कि उनकी कट्टरपंथी राजनीतिक गतिविधियों ने उन्हें पुलिस के ध्यान में ला दिया था। फिर भी उन्होंने अपनी क्रांतिकारी गतिविधियाँ जारी रखीं। 1928 के दिसंबर की शुरुआत में भगवती चरण भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की वार्षिक बैठक में भाग लेने के लिए कोलकाता चले गए। कुछ दिनों बाद 19 दिसंबर 1928 को bhagat singh, सुखदेव और राजगुरु ने सहायक पुलिस अधीक्षक जॉन सॉन्डर्स की हत्या कर दी। ब्रिटिश पुलिस अधिकारी क्रूर लाठीचार्ज के लिए जिम्मेदार था, जिसके कारण लाला लाजपत राय की मृत्यु हो गई थी। परिणामी हंगामे और पुलिस छापे की बाढ़ में तीनों सहायता के लिए अपनी durga bhabhi के पास आए। पहचाने जाने से बचने के लिए उन्होंने अपने बाल छोटे करा लिए थे और पश्चिमी पोशाक पहन ली थी। अपनी सुरक्षा के लिए जोखिम की परवाह किए बिना वह मदद करने के लिए तैयार हो गई और अपने पति द्वारा छोड़े गए धन को आपात स्थिति के लिए उसे सौंप दिया। लाहौर में ब्रिटिश खुफिया जानकारी से बचने में मदद करने के लिए साहसी महिला bhagat singh की पत्नी के रूप में पेश होने के लिए भी तैयार हो गई। जो बात दुर्गा देवी के निर्णय को असाधारण रूप से साहसी बनाती है, वह यह तथ्य है कि उस समय की सामाजिक परंपराएँ उन पुरुषों और महिलाओं के बीच संपर्क को सख्ती से प्रतिबंधित करती थीं जो विवाहित नहीं थे। जोखिमों को जानने के बावजूद उन्होंने क्रांतिकारियों की मदद करना चुना, ये जानते हुए कि उनका नेतृत्व राष्ट्रवादी संघर्ष के लिए कितना महत्वपूर्ण था। अपने तीन साल के बेटे को साथ लेकर उस अदम्य महिला ने bhagat singh और राजगुरु को परिवार की नौकरानी होने का नाटक करते हुए भारी पुलिस घेरे से बचने और लखनऊ के लिए प्रथम श्रेणी ट्रेन डिब्बे में चढ़ने में मदद की। दिलचस्प बात यह है कि chandrasekhar azad भी तीर्थ यात्रा पर महिलाओं को ले जाने वाले साधु के भेष में सुखदेव की माँ और बहन के साथ यात्रा करके लाहौर से भाग निकले थे। लखनऊ पहुंचकर bhagat singh ने तुरंत bhagwati charan को तार भेजकर सूचित किया कि वे दुर्गावती के साथ कलकत्ता आ रहे हैं, जबकि राजगुरु बनारस जा रहे हैं। जब वे दोनों आखिरकार कलकत्ता पहुँचे तो बहुत आश्चर्यचकित bhagwati charan ने उनका स्वागत किया, जो bhagat singh और राजगुरु को भागने में मदद करने में अपनी पत्नी की भूमिका के बारे में जानकर प्रसन्न हुए।
इसके बाद के दिनों में bhagwati charan, दुर्गा देवी और गुप्त bhagat singh ने कांग्रेस के कलकत्ता सत्र में भाग लिया, जहां उन्होंने गांधी, नेहरू और एस सी बोस को देखा और कई बंगाली क्रांतिकारियों से मुलाकात की।
bhagat singh की फेल्ट हैट वाली प्रतिष्ठित तस्वीर भी कलकत्ता में ली गई थी। दरअसल स्वतंत्रता सेनानी और अनुशीलन समिति के सदस्य जोगेश चंद्र चटर्जी के मुताबिक दिल्ली की सेंट्रल असेंबली में बम फेंकने की योजना भी कलकत्ता में बनाई गई थी। यह योजना 8 अप्रैल उन्नीस सौ उनतीस को फलीभूत हुई, जब bhagat singh और साथी क्रांतिकारी बटुकेश्वर दत्त ने गिरफ्तारी के लिए खुद को पेश करने से पहले असेंबली के अंदर बम और पर्चे फेंके। लाहौर षड्यंत्र मामले में ब्रिटिश राज द्वारा इन आरोपों को एक साथ जोड़ दिया गया था, जिसके कारण एचएसआरए के युवा नेताओं की गिरफ्तारी हुई थी। bhagat singh, सुखदेव और राजगुरु को मौत की सजा दी गई और पुलिस ने अन्य क्रांतिकारियों पर भी शिकंजा कसना शुरू कर दिया। लाहौर में bhagwati charan की बम फैक्ट्री की खोज की गई, जिससे उन्हें छिपने के लिए मजबूर होना पड़ा। जब ऐसा हो रहा था, उनकी पत्नी एक गुप्त पोस्ट बॉक्स की जोखिम भरी भूमिका निभाती रहीं, फरार क्रांतिकारियों से मेल प्राप्त करती रहीं और उन्हें उनके परिवारों तक भेजती रहीं। ये स्वीकार करते हुए कि कई नेताओं की गिरफ्तारी के कारण एचएसआरए में एक शक्ति शून्य पैदा हो गया था, दुर्गा देवी ने स्वयं क्रांतिकारी गतिविधियों का नेतृत्व करना शुरू कर दिया। इनमें से एक पंजाब के पूर्व गवर्नर और क्रांतिकारियों के कट्टर दुश्मन लॉर्ड हैली पर साहसी हत्या का प्रयास भी शामिल था। हालांकि गवर्नर बच गए, लेकिन उनके सहयोगी घायल हो गए। हालांकि एक त्रासदी क्षितिज पर मंडरा रही थी। bhagwati charan उस जेल में बम विस्फोट करके bhagat singh को मुक्त कराने की योजना बना रहे थे, लेकिन रावी नदी के तट पर बम का परीक्षण करते समय समय से पहले हुए विस्फोट से उनकी मृत्यु हो गई। दुखी दुर्गा देवी ने क्रांतिकारी कार्यों में उतरकर अपने पति की मृत्यु के दुख का सामना किया। जुलाई उन्नीस सौ उनतीस में उन्होंने bhagat singh की तस्वीर के साथ एक तख्ती लेकर लाहौर में एक जुलूस का नेतृत्व किया और उनकी रिहाई की मांग की। कुछ सप्ताह बाद उन्होंने तेईस दिनों की जेल की भूख हड़ताल में जतीन्द्र नाथ दास की मृत्यु के बाद लाहौर से कलकत्ता तक उनके अंतिम संस्कार जुलूस का नेतृत्व किया। उसी वर्ष आठ अक्टूबर को उसने दक्षिण बॉम्बे में लैमिंगटन रोड पर खड़े एक ब्रिटिश पुलिसकर्मी और उसकी पत्नी पर गोली चला दी, जिसे बाद में पहली घटना के रूप में वर्णित किया गया, जिसमें एक महिला आतंकवादी आक्रोश में प्रमुखता से सामने आई थी। इसके लिए उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया और तीन साल की कैद की सजा दी गई। फिर भी यह सब दुर्गा देवी का अपने देश के लिए एकमात्र योगदान नहीं है। उन्नीस सौ उनतीस में वह मारिया मोंटेसरी, इटली की अग्रणी शिक्षिका, से प्रशिक्षण प्राप्त करने के लिए मद्रास गईं।
एक साल बाद उन्होंने लखनऊ में अपना खुद का स्कूल खोला, उत्तर भारत में पहला मोंटेसरी स्कूल, वंचित परिवारों के पांच छात्रों के साथ। आज़ादी के बाद के वर्षों में 15 अक्टूबर 1999 को बाईबाइल वर्ष की आयु में अंतिम सांस लेने से पहले दुर्गा देवी ने लखनऊ में गुमनामी का शांत जीवन बिताया। दिलचस्प बात यह है कि ब्लॉकबस्टर फिल्म रंग दे बसंती के अधिकांश प्रशंसकों को उनके द्वारा निभाई गई भूमिका के बारे में नहीं पता है। सोहा अली खान की फिल्म दुर्गा देवी पर आधारित थी। अक्सर देखा गया है कि इतिहास किसी न किसी तरह अपनी महिलाओं को भूल जाता है। कई नायिकाएं जो कठिन समय में पुरुषों के साथ कंधे से कंधा मिलाकर चलीं,
अभी भी छाया में हैं, उनके चेहरे भुला दिए गए हैं और उनकी बहादुरी गुमनाम है। दुर्गा देवी वोहरा एक ऐसी वीरांगना है, एक ऐसी महिला जिनकी असाधारण बहादुरी और बुद्धिमत्ता को उनके देश द्वारा पहचाना और सम्मान दिया जाना चाहिए।
मैंने आपको इसके बारे में बताया, अब आपका फर्ज है कि आप इसे आगे शेयर करो। मैं आपसे मिलता हूं एक और ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो में। इसीलिए जो नए दर्शक हैं वो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा के ऑल पर क्लिक कर द, तभी जाकर मेरे वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच पाएगा। चलता हूं और मिलता हूं आपसे और एक एपिसोड के साथ। तब तक जय हिंद, जय भारत, जय जगन्नाथ।